यार एक अच्छा suit सबसे सेक्सी पीस ऑफ क्लोथिंग होता है किसी भी लड़के या आदमी के लिए, एंड इसीलिए ये हर लड़के या आदमी के पास होना ही चाहिए। ये आपकी बॉडी में ना एक सिमेट्री ऐड करता है, आपकी बॉडी बैलेंस्ड लगती है। तो चाहे आप इसको किसी फंक्शन पे पहनो या फिर अपने ऑफिस में पहनो, आप सबको इंप्रेस करोगे, चाहे वो आपका बॉस हो या फिर आपकी क्रश हो। बट suit पहनने की जो चार्म होती है ना, वो किसी ट्रेंड से नहीं आती, वो इसकी क्लासिक लुक से आती है। लेकिन क्या ये क्लासिक लुक के लिए आपको आठ, नौ, दस हजार स्पेंड करने की जरूरत है जैसा बाकी लोग कहते हैं? इस वीडियो में यही फाइंड आउट करेंगे। What's up bro, welcome welcome back to BeYourBest. मैं हूं san kalra एंड आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपना suit कैसे स्टिच करवाना है सबसे अच्छी बजट में किसी ऑफलाइन स्टोर से। एंड मैं आपको अपनी suit stitching की जर्नी पे अपने साथ लेके चलूंगा थोड़े से व्लॉग की तरह, तो स्टे ट्यून्ड क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपको पता चलेगा कि फाइनली suit मेरा कैसा निकला। And to BeYourBest in looks and personality, अभी सब्सक्राइब करो for new videos every week and हाँ, नोटिफिकेशंस भी ऑन कर देना। सबसे पहली चीज मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको अपने कॉलेज के सेकंड लास्ट ईयर से पहले suit नहीं लेना चाहिए। दूसरी चीज, जो भी आप suit ले रहे हो प्लीज थ्री पीस suit से ही शुरू करना एक क्लासिक लुक में, क्योंकि वो आपको सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी देता है, आपका पैसा वसूल होता है। मैं आपको समझाऊंगा आगे कि ऐसा क्यों है एंड उसको आप हजारों तरीकों से स्टाइल कर सकते हो। एक suit स्टाइलिंग वीडियो चाहिए तो पक्का से फाइव थाउजेंड लाइक्स करवा देना इस वीडियो पे। तो अब आते हैं suit खरीदने के स्टेप वन पे। क्या आपको एक रेडीमेड suit लेना चाहिए, मतलब कि पहले से बना हुआ, या फिर आपको स्टिच करवाना चाहिए अपने लिए suit? यार देखो, एक tailor का बनाया हुआ suit हमेशा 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 बेटर लगेगा, क्योंकि उसकी फिट जो होगी वो आपकी बॉडी के हिसाब से सही होगी। और क्योंकि परफेक्ट बॉडी सिर्फ एक मैनिक्विन की हो सकती है, मतलब वो जो पुतला पड़ा होता है शॉप्स में, हम ह्यूमंस की परफेक्ट बॉडी नहीं हो सकती, तो उस एसिमेट्री को मैच करने के लिए, उस ऊपर नीचे को मैच करने के लिए हर बॉडी के लिए अलग से ही suit बनना चाहिए। जैसे मैंने एक रेडीमेड suit लिया था, आप उसकी फिट देखो यार, इतनी ज्यादा वाहियात, मतलब चेस्ट वाले एरिया से तो ऐसा लग रहा है बोनर आया पड़ा है, बाहर हिल बन के निकला पड़ा है। शोल्डर से भी इतनी घटिया फिट मैंने लाइफ में किसी कपड़े की ही नहीं देखी। ये suit एक्चुअली मैंने जल्दबाजी में थ्री फोर थाउजेंड रुपीज का ले लिया था। मेरे एकदम शाम को इंटरव्यू था और मैंने दोपहर को जाके ले लिया था। और शुरू में मुझे लगा था कि रेडीमेड suit अच्छे लग जाएंगे यार, कुछ नहीं होता, ट्राई करने की बात है, बहुत सारे मंगवा के देखता हूँ। मैंने मंगवाए, मैंने अमेजोन से चार अलग कंपनी के अच्छे अच्छे सूट्स मंगवाए, एक भी अच्छा फिट नहीं आया। तो अगर आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, एकदम से कोई इवेंट आ गया है, तो आपको शायद रेडीमेड suit से ही काम चलाना पड़ेगा। या फिर अगर आपकी बॉडी एकदम ग्रीक गॉड जैसी है, एकदम मैनिक्विन्स जैसी है, तब भी आप रेडीमेड suit ले सकते हो। बट मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा, अगर आप specially second last year of college में हो या उससे ऊपर हो, बेसिकली अगर आप ट्वेंटी ईयर्स प्लस हो, तो आपको डेफिनेटली एक suit तो मिनिमम अपने लिए सिलवाना चाहिए और आपको खर्च करने चाहिए कम से कम दस हजार रुपए टोटल।
चल।
मतलब दस हजार तो आपको खर्चने पड़ेंगे मेट्रो सिटीज जैसे कि दिल्ली, मुंबई के थोड़े से अच्छे एरियाज में, या फिर आप किसी टीयर वन पॉइंट फाइव या टीयर टू सिटी में रहते हो, वहां पे भी बहुत अच्छे suit वाले होते हैं एंड वहां पे आपको करीब छह सात हजार में भी suit मिल सकता है। एंड पैसे खर्चने के साथ साथ आपको थोड़ा सा टाइम भी खर्चना पड़ेगा इसमें, एक हफ्ता तो लगेगा ही लगेगा एक अच्छा suit बनने में। लेकिन एक बात याद रखो, ये ऐसा suit होगा जो कि कस्टम आपके लिए बना है, एक क्लासिक लुक का है एंड ये suit आपको कम से कम दस साल चलेगा। तो पर ईयर कॉस्ट इस suit की क्या आई? थाउजेंड रुपीज। तो एक बार आपने स्टिच करवाने का डिसीजन ले लिया है किसी एक ऑफलाइन suit वाली शॉप से, तो मैं आपको ये बता दूं कि आप फैब्रिक ऑनलाइन भी ले सकते हो। मैं मानता हूं कि शॉप पे आपको फैब्रिक शायद थोड़ा सा महंगा मिलेगा, इसलिए आप ऑनलाइन ले सकते हो कोई अच्छे डिस्काउंट में। और इससे हम आते हैं स्टेप टू पे, फैब्रिक सिलेक्शन। यार सूट्स में सबसे कॉमनली यूज होता है वूल फैब्रिक, मतलब कि ऊन, मतलब कि जो वो भेड़ बकरी से मिलता है। और आप किसी भी ऑफलाइन शॉप पे अगर फैब्रिक्स देखोगे ना तो उन पे ना लिखा होगा सुपर 120 वूल, सुपर 180 एस वूल। उनको देख के कंफ्यूज मत होना, जितना ज्यादा नंबर है उतना ज्यादा सॉफ्ट फैब्रिक होगा, उतना ज्यादा पतला फैब्रिक होगा, लेकिन उतना ही कम चलेगा क्योंकि डेली वेयर के लिए उतना ड्यूरेबल नहीं होगा। अब बहुत सारी कंपनीज इसको थोड़ा सा चीप में बनाने के लिए थोड़े से वूल के साथ बहुत सारा पॉलिएस्टर मिक्स कर देती हैं। पॉलिएस्टर होता है एक लैब में बना हुआ सिंथेटिक फैब्रिक। वो उतना अच्छा नहीं दिखेगा, उतना कंफर्टेबल भी नहीं होगा, लेकिन हाँ अगर आप एक बजट में हो तो आप डेफिनेटली वो ले सकते हो। करीब 2000 में आपको वो फैब्रिक मिल जाएगा। अब ये तो है ही कि जितना ज्यादा थिक होगा आपका फैब्रिक उतनी बेटर ड्रेप होगी, मतलब कि उतनी बेटर फ्लो होगी, आपकी बॉडी पे उतना बेटर फॉल करेगा वो। और अगर आप समर्स में कोई suit पहनना चाहते हो तो लिनन से अच्छा फैब्रिक कोई नहीं है, क्योंकि वो आपको एकदम कूल रखता है, आपको गर्मी नहीं लगती suit में समर्स में। लेकिन किसी भी लड़के को जो फर्स्ट suit होता है ना, वो एक वूल ब्लेंड का ही लेना चाहिए यार, क्योंकि वैसे भी हमारी जनरेशन में ना suit कोई जनरली पहनता नहीं है, इतने ज्यादा कोई ओकेजन्स भी नहीं आती, एंड इवन ऑफिस में भी हमारी जनरेशन वाले suit उतना नहीं पहनते। तो आपको एकदम एक्सट्रीम अच्छी क्वालिटी का दस पंद्रह हजार रुपए का फैब्रिक लेने की जरूरत नहीं है, आपको चार साढ़े चार हजार में भी बहुत अच्छा फैब्रिक मिल सकता है। चार हजार के करीब के फैब्रिक की क्वालिटी हमारे लिए इनफ है, बहुत अच्छा लगेगा। मेरे हिसाब से आपके पहले suit का कलर चारकोल Grey ही होना चाहिए, क्योंकि ये सबसे ज्यादा वर्सेटाइल है, हर जगह अच्छा लगेगा, हर आउटफिट में अच्छा लगेगा। नहीं तो आप वैसे थोड़ा सा लाइट Grey या नेवी या ब्लैक भी ले सकते हो। मैंने अपने फर्स्ट suit सिलवाने के लिए जो फैब्रिक लिया है वो चारकोल Grey ही है, लेकिन मेरे को था कि उसमें थोड़ा सा कैरेक्टर ऐड करूंगा तो मैंने थोड़ा पिन स्ट्राइप्स वाला लिया है। वैसे आपके फर्स्ट suit का कलर क्या होने वाला है मेरे को नीचे कमेंट्स में बताओ। अगर आप ऑनलाइन एक suit का फैब्रिक ले रहे हो तो एक बात याद रखना कि आपको 3.75 मीटर्स कम से कम लेना पड़ेगा अगर आप चाहते हो एक थ्री पीस suit बनवाना। लेकिन अगर आप सिर्फ एक टू पीस suit बनवाना चाहते हो जिसके अंदर सिर्फ एक कोट जैकेट होगी और साथ में ट्राउजर्स होंगी, तो आपको सिर्फ 3.25 मीटर्स लेने की जरूरत है। ये सारे फैब्रिक्स बहुत इजीली अवेलेबल हैं अमेजॉन पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स भी हैं। और इनकी ना प्राइस और क्वालिटी प्रोपोर्शनल होती है, मतलब कि जितना ज्यादा महंगा फैब्रिक है उतनी अच्छी क्वालिटी होगी, क्योंकि ये सिर्फ कपड़ा ही मिल रहा है आपको, कोई लुक नहीं मिल रही है। एंड इसी से हम आते हैं अपने थर्ड स्टेप पे, जो कि है आपकी लुक डिसाइड करना। तो यहाँ सबसे पहले आपको गूगल पे जाके टाइप करना है स्लिम फिट सूट्स। उसमें से देखना है कि आपकी बॉडी से मैचिंग कौन सी फोटो लग रही है एंड आपको किस टाइप की फिट चाहिए अपने लिए। फिर वो फोटो अपने tailor को दिखाना और उनको बोलना कि ऐसा ही suit चाहिए। यार आपके फर्स्ट suit के लिए मैं आपको बोलूंगा कि स्लिम फिट ही लेना, स्किनी मत लेना, वो तो बिल्कुल ही यो-यो लगता है, और बैगी वाला मत लेना, स्ट्रीट स्टाइल वाला, क्योंकि वो आप कहाँ पहनोगे, एक फोटोशूट में पहनोगे यार, हम लोग फोटोशूट वाले लोग नहीं हैं, हम नॉर्मल लोग हैं। तो अगर आपके पास फालतू उड़ाने के लिए पैसा नहीं है तो स्लिम फिट ही लेना। अब स्लिम फिट suit से मेरा क्या मतलब है? मतलब अगर मैं स्पेसिफिकली बताऊं तो ज्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, बट आपका कॉलर इतना स्नग आना चाहिए कि आप अपना हाथ ऊपर उठाओ तो कॉलर एकदम से ऊपर ना उठ जाए, जैसे कि मेरे गंदे रेडीमेड suit में उठता था। और आपकी शोल्डर ऑफकोर्स एकदम अंदर की तरफ टाइट होगी तो हिलना डुलना मुश्किल हो जाएगा। एकदम आपके suit की शोल्डर आपकी शोल्डर से मैच होनी चाहिए, ज्यादा बाहर होगी तो ड्रैगन बॉल जी के कैरेक्टर लगोगे। आपकी आर्म्स यानी कि आपकी बाहों पे भी एकदम स्नग होना चाहिए, मतलब कि लूज लटकना नहीं चाहिए। और आपकी चेस्ट पे भी अगर टाइट हो जाएगा ना तो वहां पे एक ऐसा हिल सा बन जाएगा, बोनर सा इफेक्ट आ जाएगा। जो आपके जैकेट की लेंथ है वो आपकी एस के बीच में आनी चाहिए, एंड जैकेट के पीछे ना बीच में वेंट नहीं होना चाहिए, मतलब एक कट होता है ताकि आप हिल डुल पाओ, वो कट आपकी साइड्स में होना चाहिए, मतलब साइड वेंट्स होने चाहिए। ये थोड़ी सी ज्यादा मॉडर्न लुक देता है। और हाँ, आपकी suit की शॉप वाला आपसे पूछे अगर कि कैनवस लगाना है या नहीं, तो उसको पहले से ही मना कर देना कैनवस नहीं लगाना, क्योंकि कैनवस लगाने से बहुत महंगा हो जाता है suit. कैनवस बेसिकली होता है आपके suit के कपड़े के अंदर एक स्टिफ सा, मतलब एक सख्त सा फैब्रिक डाल देते हैं, जिससे कि आपका suit बहुत ज्यादा स्ट्रक्चर्ड लगता है। लेकिन आपको उसकी उतनी जरूरत नहीं है यार, वो बहुत ज्यादा महंगा होता है। तो यार suit का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है उसका लेपल, मतलब कि उसका कॉलर वाला पार्ट। ये दो तरीके के आते हैं, एक होता है पीक लेपल जिसके अंदर एक चोंच सी निकली होती है, एक पीक सी निकली होती है, एंड दूसरा होता है एक नॉच लेपल, मतलब नॉच का मतलब है कि वहां पे एक छोटा गड्ढा सा दिखता है। तो मैं कहूंगा कि आपका पहला suit है तो आप नॉच लेपल वाला ही लो, क्योंकि वो ज्यादा क्लासिक और बेसिक है। और इसके बटन्स की बात करें तो आपको वो दो लेयर वाले सूट्स नहीं लेने हैं जिसको डबल ब्रेस्टेड कहते हैं, क्योंकि वो बहुत ज्यादा मैच्योर एंड ओल्ड लुक देते हैं, वो पुराने जमाने का स्टाइल है। बल्कि आपका जो बटनिंग पॉइंट है, मतलब कि जो ऊपर वाला बटन है, वो अपने tailor को ये बता देना, अपने मास्टर जी को बता देना कि वो बटन थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए। अगर आपका जो ऊपर का टॉर्सो है वो थोड़ा सा लंबा है as compare to your legs, और अगर उल्टा है तो आपका जो बटनिंग पॉइंट है, मतलब जो पहला बटन है, वो थोड़ा सा नीचे होना चाहिए। इससे आपकी ना बॉडी बैलेंस्ड लगती है। अब जो आपके अंदर का वेस्ट कोट है वो देखो, वो थोड़ा सा ना टाइट ही होना चाहिए आपको, और उस पर लेपल नहीं होना चाहिए, वो स्ट्रेट होना चाहिए। आई पैंट्स की बात तो यार देखो, हाई वेस्ट पैंट्स मेरे हिसाब से थोड़ी ज्यादा बेटर होती है सूट्स में, क्योंकि वो ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड भी होती है, ज़्यादा कंफर्टेबल और क्लासी भी होती है, एंड यार आपको थोड़ा सा तोंद भी छुप जाता है नीचे का। लो वेस्ट पैंट्स तो बिल्कुल भी मत पहनना, एकदम यो यो सड़क छाप लगोगे। स्लिम फिट का मतलब पैंट्स एकदम टेपर्ड होनी चाहिए, एकदम चिपकी हुई भी नहीं, लेकिन एकदम टेपर्ड होनी चाहिए, मतलब ऊपर से लेके नीचे आपके एंकल तक थोड़ी थोड़ी थिन होती रहनी चाहिए, एंड नीचे से नो ब्रेक या फिर क्वार्टर ब्रेक होनी चाहिए। इसका मतलब है कि आपके एंकल खत्म होते ही जस्ट उसकी लेंथ खत्म होनी चाहिए, और आपके जो शूज पहने, आपने फॉर्मल शूज पहने, उन पे जस्ट टच होनी चाहिए। और टच से याद आया, आपको suit सिलवाते हुए कौन सबसे ज्यादा टच करता है? आपका tailor. मतलब स्टेप फोर है giving measurements to your tailor. यार सबसे पहली चीज तो है कि आपको ढूंढना है एक ऐसा tailor जो कि बेस्ट हो, एटलीस्ट आपके एरिया में। तो आप जहां पे भी रहते हो, जिस भी सिटी में रहते हो, वहां का एक अच्छा tailor प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, ताकि आपकी सिटी का कोई और ये वीडियो देख के कमेंट सेक्शन में देखे तो उसको उस tailor के बारे में पता चले। मैंने जिस शॉप से स्टिच करवाया था उसका मैं नीचे डिटेल्स डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब जनरली ना जो बहुत सालों से सूट्स वाली दुकानें हैं, अगर आप जानते हो अपने आसपास कोई, तो वो अच्छा ही suit बनाती हैं। लेकिन फिर भी एक बार ही अपने डैड से अगर आप पूछ सकते हो तो पूछ लो कि उन्होंने अपना वेडिंग का suit कहाँ से सिलवाया था। यार अब कुछ तो ऐसी शॉप्स होती हैं, दिल्ली में भी शंकर मार्केट में है, जहां पे सिर्फ स्टिच करने का ही आपसे 10, 15, 20 हजार ले लेते हैं। कोई फायदा नहीं है बीस हजार पच्चीस हजार रुपए देने का, माना कि वो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी फिटिंग का suit देंगे, लेकिन यार क्या वो वर्थ इट है? बिल्कुल भी नहीं। आपको पाँच हज़ार के आसपास की रेंज में बहुत अच्छी फिटिंग वाला suit स्टिच करने के लिए पक्का एक दुकान मिल जाएगी। जब भी अपना suit स्टिच करवाने पहली बार जाओगे तो वो सबसे पहले आपकी मेजरमेंट्स लेंगे, यानी कि आपकी बॉडी के हर पार्ट को इंच टेप से मेजर करेंगे कि कितना बड़ा है। उस वाले पार्ट को नहीं करेंगे, उनके पास नैनो स्केल नहीं है। तो मेजरमेंट्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि मैंने गलती कर दी थी, आपको जाना है अपनी सबसे पतली टी शर्ट में और अपने सबसे पतले शॉर्ट्स में, ताकि वो जो मेजर कर रहे हैं आपके बॉडी पार्ट्स उसके अंदर उनको प्रॉब्लम ना हो। कुछ मोटा पहन लोगे तो ऑब्वियसली वो मेजरमेंट ज्यादा है कि फिर बाद में आपका ही suit खराब होगा। तो वहां पे मास्टर जी को वो फोटो भी दिखा देना जो आपने गूगल से निकाली थी, एंड साथ में ना उनको अपनी बॉडी के बारे में भी बताना कि यार मेरा ये कंधा ऊपर है, ये कंधा नीचे है, तो उस हिसाब से बनाना। या फिर अगर आपकी जो बैक है वो थोड़ी सी हंच है, मतलब कि आगे झुकी हुई सी बैक है, तो उनको बोलना कि भाई ऐसी दिक्कत है मेरी बॉडी के साथ, तो इसलिए पीछे से जैकेट को एक या आधा इंच लंबा कर देना। अब ये मत बोलना कि भाई मैं तो इंट्रोवर्ट हूँ, मैं शाय हूँ, मैं इतना बता नहीं पाऊंगा tailor को। पैसे वेस्ट करने चलेंगे आपको? नहीं चलेंगे ना, पैसे वेस्ट नहीं करने ना, तो बताओ। एंड वो अगर आपसे थोड़ी सी फैब्रिक्स के बारे में पूछ रहा होगा तो उसको ना दिल खोल के बताना जो भी आपको लग रहा है। फॉर एग्जाम्पल मेरे से उसने पूछा था कि इनर लाइनिंग इटालियन फैब्रिक लगा दूं, बहुत कंफर्टेबल, बहुत प्रीमियम फील आएगी। मैंने कहा नहीं भाई, मेरे को फालतू पैसे नहीं वेस्ट करने, तू नॉर्मल जो सस्ता वाला है वही लगाइयो, मैं कौन सा रोज रोज suit पहन रहा हूँ। तो उसने इंडियन लाइनिंग लगाई और मेरे पंद्रह सौ दो हजार रुपए बच गए। एक बार आप मेजरमेंट्स दे दोगे, उसके बाद वो कुछ दिन लेंगे एक रफ suit बनाने के लिए, जो कि फाइनल suit नहीं होगा। और इसी से हम आएंगे अपने स्टेप नंबर फाइव पे, जो कि है ट्रायल्स एंड फिटिंग। तो आपने जिस दिन मेजरमेंट्स दी, आपको उसके कुछ दिन बाद वो वापस बुलाएंगे अपनी शॉप पे और आपसे कहेंगे कि लो भाई ये suit का एक रफ फॉर्म बनाया हमने कच्चे धागे लगा के, इसको ट्राई करो और हमें बताओ कि इसमें और कुछ चेंज करना है या नहीं। इस दिन पे याद रखना आपको एक फिटेड व्हाइट शर्ट पहन के जानी है। अब वो आपको एक कच्चा suit पहना के चेक करेंगे कि आपकी मसल्स के अराउंड आपको कैसे फिट होना चाहिए और अच्छे से suit. और यही लास्ट चांस है उनको बताने का कि आपको एग्जैक्टली क्या क्या चेंजेस चाहिए। यू ब्लडी इंट्रोवर्ट, पैसे वेस्ट मत करियो, बता दियो उनको। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं जब अपनी ट्रायल एंड फिटिंग के लिए गया तो मैंने उनसे कहा कि मेरे को उसकी स्लीव्स थोड़ी सी लंबी लग रही हैं, तो वो आप थोड़ी सी छोटी कर दो। तो उन्होंने चौक से वो मार्क कर दी। पहले तो वो मुझे मना कर रहे थे, कह रहे थे कि नहीं नहीं यही चलता है। मैंने कहा देखो आजकल के फैशन के बारे में मुझे पता है और मैं ऐसा ही बनाना चाहता हूँ, मैं इसी में खुश दिखूंगा, मैं इसी में अच्छा दिखूंगा, मुझे यही चाहिए, तो आप ऐसे ही बना दो। ऐसे ही मैंने उनको अपनी पैंट की लेंथ के बारे में भी बताया कि मैं एंकल पे खत्म करना चाहता हूँ। वो मेरे से कह रहे थे कि नहीं थोड़ी सी लंबी रखो ताकि शूज के ऊपर गिर के आए। मुझे वैसा लुक पसंद ही नहीं, आजकल तो वो लुक चलता ही नहीं है, तो मैं वैसा क्यों बनवाऊँ। ऐसे मेरे को वेस्ट कोट खड़े होकर सही लग रहा था, बट मैंने बैठ के देखा तो मेरे को वेस्ट कोट थोड़ा सा ज्यादा टाइट आ रहा था। फिर मेरे को ऐसा लगा कि अगर मैं किसी शादी पे जाऊंगा तो वहां पे खाना कैसे ठूसूंगा, तो इसलिए मैंने अपने वेस्ट कोट को थोड़ा सा लूज करवा लिया। और ये सब उनको बताने के बाद आप वापस अपने घर जाओ, थोड़ा टाइम चिल मारो, दो तीन दिन में वो आपको फाइनल suit बना के कॉल कर देंगे कि आ जाओ लेने। फिर आप जाओगे शॉप में, अपना suit ट्राई करोगे शीशे के सामने। मैं आपको बता रहा हूँ जो उस टाइम पे आपको बॉस वाली फील आएगी, आपको लगेगा करोड़पति तो आप ये पहन के ही बन गए, लेकिन सच में नहीं बने हो। उसके लिए हमारा एक न्यू चैनल लॉन्च होने वाला है, उसकी वेट करो। बट एनीवे वो suit पहन के आपको बहुत अच्छी फील आएगी। उस टाइम पे भी अगर आप थोड़ी बहुत एडजस्टमेंट्स हैं तो आप फिर भी शायद उनको बता पाओगे, लेकिन ये suit अच्छा लग रहा होगा आपके ऊपर। मेरे को तो बहुत अच्छा लगा था जब मैंने अपना फाइनल suit जाके ट्राई ऑन किया था। पैसे वैसे दे दो, मास्टर जी को थैंक यू बोल दो और घर आ जाओ, आपका suit एकदम शानदार लग रहा होगा आप पे। मेरे को अपने suit की फिटिंग अपने आप के ऊपर बहुत अच्छी लगी क्योंकि ये मेरी बॉडी टाइप के हिसाब से बनाया हुआ है और मेरी बॉडी टाइप मुझे ही पता है कितनी ज्यादा अजीब है, टेढ़ी मेढ़ी सी बॉडी है। उन्होंने मेरी बॉडी के हिसाब से एकदम सही suit बना दिया है, मैं एकदम खुश हूँ। ऐसे ही आप भी जब suit बनवाओगे तो आप भी बहुत ज़्यादा खुश होगे कि आपने ये इन्वेस्टमेंट करी। तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको कहता हूँ कि आपको suit बनवाना ही चाहिए एक एटलीस्ट। और हाँ, मेरे suit के बारे में एक स्पेशल बात और है कि मेरा थ्री पीस के लिए पूरा कपड़ा नहीं था अवेलेबल, इसलिए मैंने एक ट्रिक करी कि मैंने उनको बोला कि आप मेरे वेस्ट कोट का सिर्फ आगे का पार्ट मेरे suit के कपड़े से निकाल के बना दो, पीछे कोई रैंडम कपड़ा लगा दो, क्योंकि जब मैं अपनी suit की जैकेट ऊपर पहनूंगा तो वो पीछे का तो दिखना है नहीं। तो इसलिए मैंने मनी सेविंग ट्रिक भी करी है, ये आप नोट कर सकते हो। तो जाओ ये इन्वेस्टमेंट पक्का से करो, और अगर आप इस इन्वेस्टमेंट पे भी कुछ पैसे बचाना चाहते हो तो हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट करो, क्योंकि फाइव थाउजेंड लाइक्स कंप्लीट होते ही मैं गिव अवे करूंगा एक टू थाउजेंड रुपीज का ऑनलाइन शॉपिंग वाउचर मेरे किसी एक लकी सब्सक्राइबर को, जिसका रिजल्ट अनाउंस होगा हमारे इंस्टाग्राम पेज पे। तो गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सब्सक्राइबर तो होना ही पड़ेगा, साथ में इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कमेंट्स में हमको बताओ उस क्वेश्चन का आंसर जो मैंने आपको इस वीडियो के बीच में पूछा था। तो गिव अवे के लिए all the best, look your best, feel your best and BeYourBest. और कैसा लगा ये नया सेटअप वो भी बताना। रेडियो शिमला मिर्ची।